Welcome to MALUKA IAS। हम लोग Prelims बूस्टर सीरीज को रन कर रहे हैं, है ना। आप लोग जानते होंगे इसको हम लोगों ने शुरू किया है और Prelims जो 2023 होने वाला है यूपीएससी का, उसके लिए हम बहुत अच्छे से इस सीरीज को चलाने वाले हैं, है ना। इसमें से आपके सभी सब्जेक्ट जो हैं, ठीक है, ओवरऑल आपको कहानी समझ में आ जाए कि किस तरह से यूपीएससी जो है पॉलिटी के जो सिलेक्टेड टॉपिक्स हैं या हिस्ट्री के सिलेक्टेड टॉपिक्स हैं उनमें से क्वेश्चन किस तरह से फ्रेम कर रहा है या किन टॉपिक्स पर हमें ज़्यादा फोकस करने की ज़रूरत है, टॉपिक्स के अंदर किस तरह से आपको फोकस करना चाहिए, कौन से पॉइंट्स जो हैं कहीं ना कहीं पर ज़्यादा इंपॉर्टेंट बन जाते हैं, जिनकी रेलिवेंस ज़्यादा है, उसको लेकर हम लोग लगातार प्रयास कर रहे हैं। पॉलिटी को लेकर दो वीडियोज आ चुकी हैं, अब ये हमारा तीसरा वीडियो है पॉलिटी को लेकर, ठीक है। दो वीडियो में होपफुली आप लोग शुरुआत की चीजें समझ गए होंगे किस तरह से जो शुरुआती चैप्टर है, है ना, संविधान के निर्माण को लेकर चीजें हैं, ऐतिहासिक पृष्ठभूमि को लेकर है, प्रस्तावना को लेकर चीजें क्या हैं, संघ तथा इसके राज्य क्षेत्र को लेकर क्या चीजें हैं, संविधान की मूलभूत विशेषताएं क्या हैं, स्रोत क्या है संविधान के, है ना, चीजें हम लोगों ने इसको डिस्कस की है, कौन सी चीज कहां से ली गई है, इसके बारे में हम लोगों ने पिछली दो वीडियो में बहुत अच्छे से कहानी को समझ लिया है। अब हम लोग आज जो शुरू करने जा रहे हैं यूपीएससी के Prelims पॉइंट ऑफ व्यू से सबसे इंपॉर्टेंट दोनों चैप्टर रहेंगे, डीपीएसपी और आपका मौलिक अधिकार, ठीक है। मौलिक अधिकार आपको आपको पता होगा कि जो फंडामेंटल राइट है यूपीएससी में, हर बार दो फंडामेंटल राइट में से भी और डीपीएसपी में से भी हर बार क्वेश्चन पूछे गए हैं। जो राज्य के नीति निर्देशक तत्व हैं उनमें से भी लगातार सवाल बने हैं। आज हम दोनों ही टॉपिक्स को, दोनों ही जो चैप्टर हैं इनको बहुत अच्छे से समझ लेंगे, ठीक है। किस तरह के सवाल बने हैं, किन एरियाज पर ज्यादा फोकस करना है। देखो अगर आप लोग देखेंगे नॉर्मली अगर मौलिक अधिकार को रटने लगेंगे ना पूरा चैप्टर जो है, है ना, तो उसको पढ़ने के लिए भी आपको कहीं ना कहीं पर कितना सेव कर पाएंगे दिमाग में। मानव के दिमाग की स्टोरेज कैपेसिटी की भी अपनी एक सीमा है, आपको पता है ना, बहुत सारी चीजें याद करनी है तो सिलेक्टेड चीजें ही हमें ज्यादा फोकस करके पढ़नी है, ठीक है। सबसे पहले कहानी समझो, लिए कहां से गए हैं, तो ये अमेरिका से लिए गए हैं, बिल्कुल क्लियर है, ठीक है। अमेरिका से मौलिक अधिकारों को भारतीय संविधान में अपनाया गया, पहली चीज तो ये याद रखो। फिर उसके बाद आप ये देख के देखो, सबसे पहले ये समझ लो जो अभी लेटेस्ट जो प्रकृति बदली है यूपीएससी के सवाल पूछने की, वो पूछता है शब्द का मीनिंग, है ना। आप देखेंगे स्वतंत्रता क्या है, समानता क्या है, इन चीजों को लेकर यूपीएससी ने क्वेश्चन पूछे हैं पिछले दो तीन सालों में। जैसे एक सवाल पूछा गया था कि मौलिक अधिकार मूल क्यों है, है ना, मौलिक अधिकार जो है इनको मूल क्यों कहा जाता है। अधिकार जनरली क्या होते हैं आप सोच के देखिए, व्यक्ति के विकास से संबंधित चीजें होती हैं, ठीक है ना, जिसको उसकी जरूरत होती है। मानव के लिए जो की जरूरत के लिए, जीवन को जीने के लिए जिन चीजों की जरूरत होती है उनमें से सबसे बेस्ट इंपॉर्टेंट चीज क्या है, उसको राइट्स तो दो, तभी तो अपने आप को विकसित कर पाएगा ना वो। उसी का सवाल इंटरलिंक करके यूपीएससी ने पूछा था कि मौलिक अधिकार मूल क्यों है, क्योंकि वो व्यक्ति के चहुमुखी विकास को बढ़ावा देते हैं। अब देखिए इसमें जो तीन ऑप्शन दिए गए थे ना, वो अदर ऑप्शन भी ठीक थे, गलत नहीं थे, बट सबसे बेस्ट क्रक्स क्या था, निचोड़ क्या था, वो फोर्थ ऑप्शन में था। जैसे तीन ऑप्शन मैं आप लोगों को बता देता हूं। एक ऑप्शन ये था कि ये इसलिए मूल है क्योंकि ये इनको संविधान में इनको संरक्षण प्रदान किया गया है। ये इसलिए मूल है क्योंकि न्यायपालिका इसको संरक्षित करती है। ये इसलिए मूल है क्योंकि इसमें संविधान में संरक्षण किए बिना, संशोधन किए बिना इसमें संशोधन नहीं किया जा सकता। और चौथा ऑप्शन था क्योंकि ये व्यक्ति के चहुमुखी विकास को बढ़ावा देते हैं, नैतिक, बौद्धिक, सामाजिक, है ना, इस तरह के विकास को बढ़ावा देते हैं। तो चौथा ऑप्शन सही था, ऊपर वाले तीन भी सही हैं, गलत नहीं है, बट चौथा जो है सबसे बेस्ट है। तो इन चीजों पर आपको ध्यान देना है कि मौलिक अधिकार को लेकर बेसिक चीज मैंने आप लोगों को बता दी गई है, वो इसलिए उनको मूल बोला गया है क्योंकि एक तो देखो संविधान में तो संरक्षण है ही है, लेकिन मेन चीज ये है कि वो व्यक्ति के विकास को बढ़ावा देते हैं। सबसे पहली चीज आप ये समझिए। दूसरा यहां पर देखिए कि ये कौन से अनुच्छेद से लेकर अगर आप लोग इसको समझने का प्रयास करेंगे मौलिक अधिकारों को लेकर, तो ओवरऑल जो कहानी है 12 से 35 तक चलती है, ठीक है। भाग तीन है ये संविधान का, और जो अनुच्छेद है वो 12 से 35 तक इसके बारे में जिक्र है। 12 में राज्य की परिभाषा है। अनुच्छेद 13 को लेकर थोड़ी सी कहानी समझ लीजिए ताकि आपको बहुत अच्छे से क्लियर हो। अभी हाल ही में सवाल भी इसको लेकर पूछा गया था। देखिए सबसे पहले एक चीज ये समझिए, क्या न्यायिक समीक्षा का जिक्र भारतीय संविधान में है? 2022 में यूपीएससी Prelims का ये क्वेश्चन था, जिसमें एक स्टेटमेंट ये लिखा गया है कि संविधान में इसका उल्लेख किया गया है। देखिए न्यायिक समीक्षा शब्द सीधे तौर पर संविधान में नहीं लिखा गया है, किसमें जिक्र है, ठीक है, इनडायरेक्ट तौर पर अनुच्छेद 13 इसकी बात करता है। क्या कहता है अनुच्छेद 13? अगर कोई ऐसी चीज है जो मौलिक अधिकारों के साथ कहीं ना कहीं पर मौलिक अधिकारों का उल्लंघन करती है, कोई भी कानून ऐसा बनाती है सरकार जो मौलिक अधिकारों का उल्लंघन करती है, तो वो कानून उस सीमा तक शून्य होगा जिस सीमा तक वो मौलिक अधिकारों का उल्लंघन करता है। उसको रद्द कर, कर सकता है कौन? Supreme court. उसकी समीक्षा कर सकता है सुप्रीम कोर्ट। ये इसी से ही न्यायिक समीक्षा का कॉन्सेप्ट लिया गया भारतीय संविधान में, बट उल्लेख नहीं है, सीधा लिखा नहीं हुआ है कि जुडिशियल रिव्यू को पावर है, बट इससे ले लिया गया है, ठीक है। तो इस तरह से यूपीएससी ना आपको ट्रैप करती है कि संविधान में न्यायिक समीक्षा लिखा हुआ है। अब पढ़ते तो आप लगातार हैं कि न्यायिक समीक्षा करती रहती है न्यायपालिका। और दूसरी एक चीज समझिए, न्यायिक समीक्षा की शक्ति सिर्फ सुप्रीम कोर्ट तक लिमिटेड नहीं है, है ना। जो हाई कोर्ट है वो भी केंद्र के कानून का रिव्यू कर सकता है, राज्य के कानून का रिव्यू कर सकता है। तो हाई कोर्ट के पास भी न्यायिक समीक्षा, अगर दूसरा ऑप्शन ये बनता है कि क्या न्यायिक समीक्षा की शक्ति सिर्फ सुप्रीम कोर्ट को प्रदान नहीं, हाई कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट के पास दोनों के पास है, ठीक है। तो तेरह को लेकर कहानी समझ गई। उसके बाद आप लोगों को पता होना चाहिए कि देखो ये समता के अधिकार के अंदर आते हैं। जैसे चौदह से अठारह क्या है, समानता के अधिकार, अधिकार की बात करता है। फिर उन्नीस से बाईस क्या करता है, स्वतंत्रता की बात करता है। फिर तेईस और चौबीस शोषण के विरुद्ध के अधिकार की बात करता है।
25 से 28 क्या बात करता है? धर्म की स्वतंत्रता की बात करता है। और 29 से 30 अगर आप देखेंगे तो शिक्षा और संस्कृति को लेकर अल्पसंख्यकों के जो अधिकार हैं उनको संरक्षण प्रदान करने का काम कौन करता है? अनुच्छेद उनतीस और 30। ये ओवरऑल ढांचा है मौलिक अधिकारों का, ये पता होना चाहिए। यूपीएससी पूछता है इसके अंदर चीजें, ठीक है। जैसे यूपीएससी ने अभी क्वेश्चन पूछा था कि जो निजता का अधिकार है, पहले तो ये पता होना चाहिए कौन से अनुच्छेद के अंदर है, है ना, ये तो पता होना चाहिए। दूसरा, ये स्वतंत्रता के तहत है या समानता के तहत है? मैंने क्या बोला, 14 से 18 क्या है? समता, समानता की बात। 19 से 22 किसकी बात कर रहा है? स्वतंत्रता की। और अनुच्छेद 21 किसमें आएगा फिर? 21 में आएगा ना स्वतंत्रता। ऐसे सवाल फ्रेम करता है यूपीएससी। आपको पता होना चाहिए कि सवाल किस तरह से यूपीएससी इन चीजों को लेकर पूछ रहा है, तभी आप उसको प्रिपेयर कर पाएंगे, ठीक है। अब देखो, एक तो ये कहानी पता होनी चाहिए ओवरऑल कौन से स्वतंत्रता के तहत अनुच्छेद आते हैं, कौन से समता के तहत। अब छोटा छोटा आगे चीजें और समझो। सबसे पहले ये देखो, अभी लेटेस्ट ट्रेंड क्या है, फंडामेंटल राइट को लेकर किस तरह के क्वेश्चन पूछे गए हैं। तो तीन एग्जांपल मैं आप लोगों को देता हूं जिससे आपका थोड़ा सा माइंड मौलिक अधिकारों को लेकर क्लियर हो जाएगा। पहला सवाल पूछा गया, विवाह का अधिकार 2022 में ही, विवाह का अधिकार कौन से अनुच्छेद में है, ठीक है, कौन से। अब ये कहीं जिक्र नहीं है इसका, ठीक है, कहीं लिखा नहीं होगा ये, बट इसको कॉमन सेंस से डील करना होगा। क्यों कॉमन सेंस से इसलिए डील करना होगा क्योंकि आप सोचिए विवाह व्यक्ति के जीवन का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पार्ट है, है ना। किससे जुड़ा हुआ ये? जीवन से जुड़ा हुआ है कि नहीं? और जीवन का अधिकार किसके अंदर है? अनुच्छेद 21 में है। तो यहीं से इसका आंसर देना था। यूपीएससी ने क्वेश्चन और पूछा था, हालांकि वो न्यूज में रहा था पिछले, और दो बार रिपीट हुआ है वो, जो निजता का अधिकार है, प्राइवेसी का राइट है, वो लगातार आधार, जब से आधार बिल लेकर आई थी सरकार, लगातार न्यूज में था, प्राइवेसी वायलेट हो रहा है, निजता का उल्लंघन हो रहा है, सुप्रीम कोर्ट का डिसीजन आया था, इसलिए पूछा था। तो वो भी अनुच्छेद 21 में है। क्यों? क्योंकि निजता भी अगर आप देखेंगे तो व्यक्ति के जीवन से जुड़ी हुई है। अगर किसी की निजता का उल्लंघन हो रहा है, किसी की प्राइवेसी का उल्लंघन हो रहा है, तो क्या सोच रहे हैं कि उसको जीवन का अधिकार पूरी तरह से प्राप्त नहीं हो रहा है, जीवन की स्वतंत्रता उसको नहीं मिल रही है, ठीक है। लेकिन अब जो एक सवाल नहीं बना है वो सवाल समझिए, अगर यूपीएससी पूछ ले कि इंटरनेट की स्वतंत्रता का अधिकार कौन से अनुच्छेद के तहत है, तो क्या बोलोगे? अनुच्छेद 19 के तहत। क्यों? क्योंकि वो अभिव्यक्ति की बात करता है। इंटरनेट से आप क्या सीखते हैं, कोई वीडियोस डालता है, अपनी बात रखता है, वो चीजें हैं ना, तो अभिव्यक्ति से जुड़ा हुआ है, तो वो अनुच्छेद 19 से जुड़ा होगा। ये हाई कोर्ट के डिसीजन से ये चीजें निकल कर आई हैं, ठीक है। तो अभी जो ट्रेंड है मौलिक अधिकारों को लेकर वो आप लोग समझ सकते हैं। दूसरा, राजनीतिक स्वतंत्रता को सुनिश्चित करने की बात कौन करता है? मौलिक अधिकार। लेकिन आगे चलकर हम डीपीएसपी में आप देखेंगे, अगर आर्थिक स्वतंत्रता की बात कौन करता है? डीपीएसपी, है ना, नीति निर्देशक तत्व करते हैं। अब थोड़ा सा और देखो कहानी, जैसे मैंने आप लोगों को जीवन, अगर सवाल इसी तरह का फ्रेम होता है, फिर से आपको इसी पैरामीटर पर देखना है, क्या वो जीवन से जुड़ा हुआ है या किसी और चीज से जुड़ा हुआ है, क्या वो धर्म की स्वतंत्रता के पैमाने पर खरा उतर रहा है या फिर वो समता के पैमाने पर खरा उतर रहा है। इस चीज को आप लोगों को ध्यान में रखकर उस चीज का आंसर करने की कोशिश करनी है, क्योंकि जरूरी नहीं होता हर एक चीज मेंशन हो, ठीक है, वो हर एक चीज हो सकता है उसमें मेंशन ना हो, तो आप लोगों को ध्यान रखना है इस चीज का कि भाई जो आप जीवन के अधिकार को बीच में रखकर फिर उस चीज का आंसर करने की कोशिश करिएगा, पहली चीज।
उसके अलावा एक क्वेश्चन और पूछा गया था, जैसे शोषण के विरुद्ध जो अधिकार है, ठीक है ना, शोषण के विरुद्ध अधिकार किसके तहत है, अनुच्छेद जो है 23 और 24 के तहत। यूपीएससी ने क्वेश्चन पूछा था अभी पिछले एक दो साल में कि इसके तहत क्या-क्या शामिल है, ठीक है, शोषण के विरुद्ध अधिकार में क्या-क्या चीजें शामिल होती हैं। बहुत अच्छा क्वेश्चन फ्रेम किया था। इसके अंदर एक तो शामिल होता है मानव का दुर्व्यापार, ठीक है, मानव की तस्करी वगैरह जो होती है, चाहे वो बच्चे हों महिलाओं हो, उनकी जो तस्करी होती है वो इसमें उसको रोक लगाई गई है, ठीक है। दूसरा इसमें बेगारी की बात की गई है, ठीक है, आप किसी से जबरदस्ती जो है, बेगार किसको बोलते हैं, आपने काम करवा लिया पर आपने पैसे नहीं लिए, है ना, पैसे नहीं दिए आपने, वो उसको बंधुआ मजदूरी भी बोलते हैं, है ना, तो वो चीजें आप समझिए। दूसरा वो इसमें है। तीसरा बाल श्रम पर रोक लगाई गई है, ठीक है। ये ऊपर वाले दोनों जो हैं ये अनुच्छेद 23 में है आपको मिलेंगे और ये अनुच्छेद 24 में मिलेगा। ये दोनों चीजें यूपीएससी ने अभी हाल ही में एक दो साल पहले Prelims में पूछी थी कि शोषण के विरुद्ध के अधिकार चीजें क्या उसके अंदर इन्वॉल्व है। तो पूछ देख रहे हैं किस तरह से फंडामेंटल राइट को लेकर क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, ठीक है। एक और चीज यहां पर और समझिए जल्दी से, मैं आपको बिल्कुल लेटेस्ट एग्जांपल देकर कहानी क्लियर कर रहा हूं कि आपको फोकस किस एरिया पर करना है। जैसे आप सोचिए जो उपाधियों का अंत है, ठीक है, उपाधियों का जो अंत है, जो है अनुच्छेद आपको पता है ये 18 में है, है ना। अगर आप ये इस चीज को समझने की कोशिश करेंगे कि यूपीएससी ने अभी लेटेस्ट क्वेश्चन पूछा था, क्या पद्मश्री पद्म विभूषण ये उपाधियां हैं? ये उपाधियां नहीं है, ठीक है। पद्मश्री पद्म विभूषण सुप्रीम कोर्ट ने बोला है कि इनको हम उपाधियों की उस कैटेगरी में नहीं रखेंगे। यही ऑप्शन यूपीएससी ने पूछ भी रखा था, क्या इन्हें हम उपाधियां मान सकते हैं? नहीं मान सकते। दूसरा, अगर आपने पढ़ा होगा अनुच्छेद 18 तो उसमें क्या कहा है, राजा जो राज्य है वो सेना और विद्या के अलावा, मतलब एजुकेशन के अलावा इन आ, आ, कोई और जो है सम्मान नहीं दे सकती है, प्राइज नहीं दे सकती है, इन दोनों फील्ड को छोड़ के। अब ये भी एक तो फैक्ट बनता है ना कि दो चीजों में या तो सैन्य सम्मान दे सकते हैं या हम एजुकेशन के फील्ड में शिक्षा के क्षेत्र में सम्मान दे सकते हैं। और साथ में इवन आप समझिए यहां पर भारत का नागरिक तो चलो ठीक है कि भारत का नागरिक किसी विदेश से कोई भी सम्मान भारत के राष्ट्रपति की अनुमति के बिना प्राप्त नहीं करेगा, बट विदेशियों के लिए क्या, जो भारत में राजदूत हैं उनके लिए क्या, तो भारत में जो राजदूत रहते हैं उनके लिए भी यही कंडीशन है, उनको भी राष्ट्रपति की मंजूरी लेनी होगी अगर उनको बाहर से कोई भी सम्मान मिलता है। तो ये कहानी इस तरह से उपाधियों को लेकर भी यूपीएससी ने सवाल पूछा। एक जल्दी से और समझो, देखो अनुच्छेद जो 30 है, 29 और 30 है, इन दोनों में डिफरेंस देखो क्या है, ठीक है। इसको लेकर अच्छे से सबसे पहले पता होना चाहिए ना कि अल्पसंख्यकों की शिक्षा और संस्कृति से संबंधित ये राइट है, है ना। तो इसके अंदर क्या कहानी है सबसे पहले ये देखो, अनुच्छेद 30 और 30, इसमें डिफरेंस क्या है। अनुच्छेद 30 जो है ना वो सिर्फ सिर्फ जो अल्पसंख्यकों की बात नहीं करता है, इसमें अल्पसंख्यक और बहुसंख्यक दोनों शामिल होंगे। मैं बताता हूं क्या चीज है, ठीक है, अल्पसंख्यक और बहुसंख्यक। लेकिन यहां पर जो कहानी है ना ये वाली 30, ये सिर्फ अल्पसंख्यकों पर केंद्रित है, क्यों? इसके अंदर क्या है? शिक्षा संबंधी और अपनी विरासत को सेव करने का अधिकार, उसमें क्या लिखा हुआ है अनुच्छेद उनतीस में? नागरिकों के किसी भी अनुभाग को, तो किसी भी अनुभाग में सुप्रीम कोर्ट ने यह कहा कि सिर्फ किसी भी अनुभाग का मतलब सिर्फ अल्पसंख्यक नहीं है, मेजॉरिटी भी है, बहुसंख्यक भी हैं, उनको भी अगर अपने अपने शिक्षा संबंधी अधिकारों को या संस्कृति संबंधी चीजों को, भाषा और लिपि को सेव करना है तो वो कर सकते हैं। ठीक है, भाषा और लिपि का ये अधिकार है ना, इसके अंदर अपनी भाषा को बचाने का अधिकार है, लिपि को बचाए रखने का अधिकार है, ये सिर्फ और सिर्फ अल्पसंख्यकों को नहीं है। अनुच्छेद उनतीस जो है वो दोनों को प्रोवाइड किया गया है और अनुच्छेद तीस जो है, जो विरासत का अधिकार है, वो आपको अल्पसंख्यकों को प्रदान किया गया है। तो इस चीज को लेकर आप लोग बहुत कहानी अच्छे से समझ लेंगे। ठीक है, जो जो चीजें जहां जहां पर बन सकती हैं उसको लेकर हम लोग बता, देखो अभी देखो भाई एक सवाल और पूछा गया था, वो भी मैं आप लोगों को बता देता हूं। देखो एक बार सवाल पूछा गया कि भारत की संविधान की व्याख्या और मूल अधिकारों का गारंटर कौन है, मूल अधिकारों का संरक्षक या गारंटर कौन है। बहुत बहस हुई थी इस चीज को लेकर कि क्या राष्ट्रपति है या कौन है। यूपीएससी ने जो आंसर दिया वो सुप्रीम कोर्ट था। ठीक है, मूल अधिकारों को संरक्षा प्रदान करता है ना सुप्रीम कोर्ट। और क्यों कहते हैं इसको संरक्षक, ये भी समझ लो। संरक्षक इसलिए कहते हैं क्योंकि देखो हाई कोर्ट जो है ना वो मना कर सकता है, अगर आप जाते हो फंडामेंटल राइट के लिए हाई कोर्ट हो सकता है मना कर दे, बट सुप्रीम कोर्ट इसके लिए मना नहीं कर सकता। अनुच्छेद बत्तीस कितनी बार यूपीएससी ने पूछ लिया है, संवैधानिक उपचारों का अधिकार या भारतीय संविधान की आत्मा किसको कहते हैं, भारतीय संविधान की आत्मा किसको कहते हैं, तो कौन सा है? अनुच्छेद बत्तीस है, है ना। तो ये चीज आप ध्यान में रखेंगे कि ये जो मूल अधिकारों का संरक्षक सुप्रीम कोर्ट क्यों है, क्यों बोलते हैं उसको, क्योंकि वो मना नहीं कर सकता है आपको अगर आप मौलिक अधिकारों के उल्लंघन के लिए सीधे कानून गए और सीधे जा भी सकते हैं आप, ठीक है ना। अगर आपके मौलिक अधिकारों का उल्लंघन हुआ है सीधे कानून जा सकते हैं आप लोग, सुप्रीम कोर्ट जा सकते हैं सीधे, ठीक है। एक चीज दूसरा आप यहां पर समझ लीजिए, एक कॉन्सेप्ट इससे मिलता जुलता कॉन्सेप्ट है तो यही मैं बता देता हूं। देखो एक बार सवाल यह पूछ लिया गया, एक बार सवाल यह पूछ लिया गया कि भारतीय संविधान का व्याख्याकार कौन है, ठीक है, व्याख्याकार, इसको लेकर फिर डाउट था कि कौन है, but supreme court answer UPSC ने दिया। अब जो सवाल बन सकता है उसको लेकर भी कहानी समझ लो। अगर यूपीएससी ये पूछे कि भारतीय संविधान का व्याख्याकार और मूल अधिकारों का संरक्षक भारत के सर्वोच्च न्यायालय को माना जाता है क्यों, तो उसके दो रीजन क्या हैं वो समझ लो। ये आपका एनसीईआरटी का कॉन्सेप्ट है, यहां आपको बहुत अच्छे से क्लियर हो जाएगा। उसके दो रीजन है। एक रीजन तो ये है कि आ, सुप्रीम कोर्ट जो है रिट जारी कर सकता है, है ना, वही अनुच्छेद बत्तीस जो है। एक रीजन तो ये मैंने बता दिया आपको, ठीक है। इस वजह से उसको गारंटर भी कहते हैं, संरक्षक भी कहते हैं और व्याख्याकार भी कहते हैं। क्यों कहते हैं, उसके दो रीजन हैं। एक तो वो रिट जारी कर सकता है सुप्रीम कोर्ट, दूसरा अनुच्छेद जो तेरह है ना, इसकी वजह से उसको कहते हैं।
अगर कोई कानून मौलिक अधिकारों के का उल्लंघन करता है उसको शून्य घोषित कर सकता है। ये दोनों ऑप्शन आप लोगों को देखने और टिक कर देने हैं। अगर क्वेश्चन इस तरह का फ्रेम होता है आप लोगों के दिमाग में एकदम चीजें क्लियर होनी चाहिए। ठीक है भाई, समझ में आई कहानी। तो मौलिक अधिकारों को लेकर आप लोग बहुत अच्छे से क्लियर कर दीजिए कि कौन सी चीज कहां से पूछी गई है। ठीक है, फिर रिट में कौन क्या क्या है, बंदी प्रत्यक्षीकरण है, किसी भी व्यक्ति को आप 24 घंटे से ज्यादा कैद नहीं रख सकते। ठीक है, अगर उसके कहीं ना कहीं पर वो उनके परिवार वाले या उनकी जगह पर कोई और मजिस्ट्रेट के सामने बोलता है कि हम पुलिस को आदेश दीजिए, तो पुलिस को 24 घंटे के अंदर विद इन 24 आवर्स वो मजिस्ट्रेट के सामने उस व्यक्ति को प्रस्तुत करना पड़ेगा। यही तो है बंदी बंदी प्रत्यक्षीकरण का शाब्दिक अर्थ। देखिए ना, बंदी को प्रत्यक्ष मेरे सामने लेकर आइए, प्रस्तुत करें, है ना, इसको इस तरह से समझेंगे। परमादेश क्या है? सुप्रीम कोर्ट आदेश देता है केंद्र की एजेंसी को भी, राज्य की भी, किसी को भी, जो व्यक्ति सार्वजनिक पदाधिकारी होने के नाते अपनी ड्यूटी नहीं निभा रहा है उसको सुप्रीम कोर्ट की तरफ से क्या आता है? आदेश नहीं, परम आदेश। ऊपर से सुप्रीम कोर्ट आदेश दे रहा है कि अपना काम करिए भाई, ये आप अपना काम नहीं कर रहे हैं। ठीक है, फिर प्रतिषेध है। प्रतिषेध मतलब अपने निचली अदालत को रोक देता है सुप्रीम कोर्ट कि आप ये काम, ये आपके क्षेत्राधिकार से बाहर का है, इसको रोक दीजिए अभी। ठीक है, फिर उत्प्रेषण आता है कि फिर उसको सिर्फ यहां पर रोक रहा था प्रतिषेध में, उत्प्रेषण में क्या बोलता है, मेरे पास भेज दीजिए आप, अब इसको मैं देखूंगा। ठीक है, तो ये निवारक का भी है, कहीं ना कहीं पर ये उसका सॉल्यूशन भी प्रदान कर रहा है। और लास्ट में कौन सा अधिकार परीक्षा है, अगर कोई व्यक्ति अपने जिस पद के लिए लायक नहीं है, उस पद पर बैठने के कहीं ना कहीं पर लायक नहीं है, योग्य नहीं है, वो उस पद पर बैठा है, तो कहीं ना कहीं पर सर्वोच्च न्यायालय उसको उस पद से हटा सकता है। ठीक है, अगर उसके खिलाफ याचिका दायर की जाती है, वो खुद भी कर सकता है, वो खुद तो क्यों ही करेगा ना, उस जॉब पे काम कर रहा है, उसके अलावा कोई व्यक्ति कर सकता है इस चीज को लेकर, ताकि उसकी जो उस पर उसकी योग्यता है या नहीं इसको सुप्रीम कोर्ट जान सके, अगर नहीं है तो उसको हटा सके। ये पूरा रिट का कॉन्सेप्ट है। एक चीज और समझ लो, मैंने जैसे बताया सुप्रीम कोर्ट मना नहीं कर सकता है मौलिक अधिकारों को लेकर अगर रिट चीजें की जाती हैं। और दूसरा हाई कोर्ट के पास ये है कि वो रिट सिर्फ मौलिक अधिकारों पर नहीं, अन्य चीजों के लिए भी रिट जारी कर सकता है। तो अगर देखेंगे रिट के मामले में हाई कोर्ट का राइट जो है वो थोड़ा सा ज्यादा है, सुप्रीम कोर्ट के पास मौलिक अधिकारों के ही लिए रिट जारी कर सकता है, बट ये है कि सुप्रीम कोर्ट जो है मौलिक अधिकारों का संरक्षक इसलिए है क्योंकि वो इसके लिए मना नहीं कर सकता है। समझ में आई चीजें? तो ये मौलिक अधिकारों को लेकर ओवरऑल चीज आप लोग बहुत ध्यान से समझ गए होंगे। मुझे लगता है इसको लेकर अगर कोई सवाल बनता है तो आप लोग गलत नहीं करेंगे। ठीक है, इस तरह के ही सवाल बन रहे हैं तो आप लोगों को पता होनी चाहिए क्या क्या चीजें इसके अंदर हैं। ठीक है, धर्म की स्वतंत्रता को लेकर चीजें पता होनी चाहिए, प्रचार की स्वतंत्रता है। एक चीज और समझिए, क्या राज्य धर्म की स्वतंत्रता को रोक सकता है? रोक सकता है क्या? इस चीज को लेकर सोचेगा, बिल्कुल रोक सकता है। अगर जैसे मैंने बताया है ना कि यूरोप के मॉडल के साथ भारत की धर्मनिरपेक्षता, इसलिए देखिए एक चीज ध्यान से समझ लीजिए, जल्दी से समझ लीजिए।
यूरोप के मॉडल के साथ, जैसे मेंस में तो क्वेश्चन बहुत बार पूछा गया है भारत की धर्मनिरपेक्षता का मॉडल और यूरोप की धर्मनिरपेक्षता का मॉडल, बट अभी Prelims में क्वेश्चन नहीं आया, तो हो सकता है क्योंकि ब्रिटेन का और भारत की संसदीय व्यवस्था का कंपैरिजन पिछली बार यूपीएससी ने Prelims में पूछ लिया था, तो हो सकता है धर्मनिरपेक्षता को लेकर Prelims में पूछ ले वो। एक लाइन में जल्दी से समझ लो, भारत में जो धर्मनिरपेक्षता का मॉडल है वो राज्य और धर्म पूरी तरह अलग नहीं है, पर यूरोप का जो मॉडल है उसमें राज्य और धर्म पूरी तरह अलग है। ना राज्य धर्म में दखल देगा, ना धर्म राज्य में दखल देगा, ठीक है। जब तक वहां के कानून का उल्लंघन नहीं होता है, कानून के तहत चीजें हैं, दोनों दखल नहीं देंगे। राज्य तभी वहां पर दखल देता है जब वो कानून का उल्लंघन करने लगते हैं, ठीक है। भारत में चीजें क्या है, भारत में जैसे मान लीजिए धर्म की स्वतंत्रता, मैंने अभी आपको बोला कि एक तो सार्वजनिक स्वास्थ्य को लेकर अगर चीजें धर्म खराब कर रहा है, ठीक है, जैसे एग्जाम्पल के तौर पर आप समझिए सार्वजनिक स्वास्थ्य वाला, अगर आप लोग देखेंगे जैसे कोविड है, है ना, कोरोना है, अगर कोई धर्म ये कह दे कि हम लोग मास्क नहीं लगाएंगे तो ये चीज तो अलग हो गई ना, इससे मतलब सार्वजनिक स्वास्थ्य को लेकर दिक्कत हो सकती है, तो राज्य जो है धर्म को लेकर रोक सकता है, वहां पर धर्म की स्वतंत्रता को कंट्रोल कर सकता है। जैसे नैतिकता का उल्लंघन है, कुछ ऐसी चीज जो महिलाओं को लेकर गलत करे कोई भी धर्म, उसको लेकर कहीं ना कहीं पर राज्य जो है धर्म की चीजों को रोक सकता है, ठीक है। पब्लिक ऑर्डर को लेकर अगर आप चीजें देखेंगे, इसको भी मेंटेन करके चलना पड़ेगा, पब्लिक ऑर्डर को भी मेंटेन करने का करना चलेगा, क्योंकि देखो आप सोच के देखिए ना, अगर आप धर्म की आजादी का इस्तेमाल कर कर हथियारों को लेकर एकत्रित हो गए हैं, आप पब्लिक ऑर्डर को डिस्टर्ब कर रहे हैं, उसके आधार पर भी राज्य कहीं ना कहीं पर धर्म की स्वतंत्रता को रोक सकता है। ये तीन आधार हैं भाई भारतीय संविधान में जो मेंशन किए गए हैं, सार्वजनिक स्वास्थ्य, नैतिकता और पब्लिक ऑर्डर, ठीक है। इन तीनों का अगर उल्लंघन होता है तो कहीं ना कहीं पर राज्य जो है धर्म की स्वतंत्रता को रोक सकता है। यूरोपीय मॉडल का मैंने डिफरेंस आप लोगों को क्लियर कर दिया है। अगर यूपीएससी Prelims में पूछता है भारतीय धर्मनिरपेक्षता और यूरोप की धर्मनिरपेक्षता के बीच में क्या डिफरेंस है, तो आप लोगों को चीजें बहुत अच्छे से क्लियर हो गई होंगी, ठीक है। तो मुझे लगता है आज की वीडियो में हम लोगों ने हालांकि डीपीएसपी शुरू करना था, बट उसको अगली वीडियो में करेंगे मौलिक अधिकारों में, क्योंकि हर बार दो से तीन क्वेश्चन यूपीएससी पूछ रहा है, इसलिए हम लोगों ने इसको बहुत गहराई से, बहुत डिटेल से चर्चा कर लिया। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक अपना ध्यान रखें, अपनी पढ़ाई को बहुत अच्छे तरीके से करते रहें। बहुत बहुत धन्यवाद।